Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं आरपी पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में सामाजिक अधिगम सिद्धांत के बारे में, और बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है ये। एग्जाम में आपको इससे एक या दो नंबर के प्रश्न मिल सकते हैं, तो इस वीडियो को ध्यान से सुनिएगा और नोट्स बनाते चलिएगा। अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, बेल आइकन को भी दबाना मत भूलेगा, जिससे कि आपको नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन समय से मिलते रहे। अगर आपने पिछली वीडियो सिद्धांत के नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया जाएगा। तो शुरू करते हैं अपना वीडियो। सिद्धांत है हमारा सामाजिक अधिगम सिद्धांत, Social learning theory. इस सिद्धांत को दिया है अल्बर्ट बंडूरा ने। अल्बर्ट बंडूरा कनाडा के निवासी थे और इनका जन्म हुआ था 1925 में, ठीक है। इन्होंने सामाजिक अधिगम का सिद्धांत सिद्ध करने के लिए जो है प्रयोग किया था जीवित जोकर और बार्बी डॉल पर। यह सिद्धांत इन्होंने 1977 में दिया था। 1977 में जो है Social learning theory दी थी अल्बर्ट बंडूरा ने। अपने सिद्धांत को सिद्ध करने के लिए इन्होंने प्रयोग किया था। उस प्रयोग के बारे में हम लोग अब जानेंगे। देखिए, मैंने आपको बताया है कि जो प्रयोग किया था इन्होंने, इन्होंने किया था जीवित जोकर और बार्बी डॉल पर। प्रयोग जानने से पहले हम लोग जान लेते हैं कि सामाजिक अधिगम सिद्धांत है क्या। देखिए, जो बंडूरा जी थे उन्होंने बताया है कि जो बालक होता है, जो बच्चा होता है, वो समाज में जो भी प्रतिक्रियाएं, जो भी काम हो रहे होते हैं उनके माध्यम से सीखता है। मान लीजिए हमारे परिवार में कोई भी बच्चा है और हम उसके सामने जैसा व्यवहार करेंगे वैसा ही वो व्यवहार वह सीख लेगा। मान लीजिए हम किसी से अच्छे से बात करते हैं तो वो अच्छा बोलना सीख जाएगा। किसी से लड़ाई झगड़ा करते हैं, गाली गलौज करते हैं तो वो गाली गलौज देना सीख जाएगा। तो बंडूरा ने बताया कि बालक जो होता है वो समाज में जिस प्रकार का व्यवहार हो रहा होता है उसी प्रकार का व्यवहार वो सीखता है, ठीक है। तो ये सिद्ध करने के लिए कि समाज में जो कुछ भी हो रहा है उसको देखकर जो है बालक सीखता है, इन्होंने प्रयोग किया था, ठीक है। अब जानते हैं इनके प्रयोग के बारे में। देखिए, इन्होंने ये देखिए बच्चे हैं, ये अलग-अलग बच्चे हैं, ठीक है। इनका ग्रुप है, तीन ग्रुप थे और तीन ग्रुप में अलग-अलग बच्चे थे और इनके सामने जो है अलग-अलग वीडियो चलाए जाते हैं। देखिए और क्या होता है आगे जानते हैं। देखिए, पहले वीडियो में एक आदमी होता है वो बार्बी डॉल को मारता है। दूसरे वीडियो में एक आदमी होता है वो बार्बी डॉल के साथ अच्छा व्यवहार करता है। तीसरे वीडियो में जो आदमी होता है वो बार्बी डॉल के साथ कोई भी प्रतिक्रिया नहीं करता है, ना ही उसे मारता है और ना ही उसके साथ अच्छा व्यवहार करता है। तो पहला वीडियो चलाया गया इन बच्चों के सामने। इस वीडियो में जो है जो आदमी होता है वो बार्बी डॉल को मारता है, ठीक है। फिर दूसरा वीडियो जो चलाया गया है इन बच्चों के सामने, इसमें जो आदमी होता है वो बार्बी डॉल के साथ अच्छा व्यवहार करता है। तीसरा वीडियो चलाया जाता है, ठीक है, जिसमें जो है ये आदमी होता है वो बार्बी डॉल के साथ कोई भी रिएक्शन नहीं करता है। इसके बाद इन बच्चों को जो है सभी को एक एक डॉल दी जाती है, ठीक है। और देखा जाता है कि जो ये समूह है ये बारबी डॉल को मारता है, जैसा कि इस आदमी ने किया था। दूसरे समूह में ऐसा होता है कि ये जो बच्चे हैं ये बारबी डॉल के साथ अच्छा व्यवहार करते हैं। लेकिन जो तीसरा समूह है ये वाला, इसके जो बच्चे होते हैं वो किसी भी प्रकार का कोई भी रिएक्शन नहीं करते हैं बारबी डॉल के साथ। तो समझ में आता है कि जो बालक होता है, जो बच्चा होता है, वो देख कर सीखता है, समाज में होने वाले व्यवहार के माध्यम से सीखता है। और बच्चे सीखते कैसे हैं? बच्चे जो है अनुकरण करके सीखते हैं, यानी हमें देखकर सीखते हैं, ठीक है। जैसा हम व्यवहार करेंगे बच्चे वैसा ही व्यवहार करेंगे। तो इस सिद्धांत के माध्यम से हमें ये पता चलता है कि जो बालक होता है वो अनुकरण के माध्यम से सीखता है, देख कर सीखता है। और यहाँ पर एक बात लिखी हुई है, एक यहाँ पर एक बात लिखी हुई है कि जिसके माध्यम से बालक सीखता है वह प्रतिमान या मॉडल कहलाता है। यानी मान लीजिए किसी आदमी को देखकर सीख रहा है तो बालक के लिए वो प्रतिमान है। अगर किसी चीज़ या किसी वस्तु के माध्यम से सीख रहा है तो वो जो चीज़ होती है उसको जो है बंडूरा ने प्रतिमान या मॉडल माना है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। देखिए मैंने लिखा हुआ है कि बच्चे अनुकरण के द्वारा सीखते हैं। अनुकरण की प्रक्रिया में चार चरण होते हैं, ध्यान, धारण, प्रस्तुतिकरण और पुनर्बलन। देखिए सबसे पहले ध्यान, बालक जो समाज में हो रहा होता है उसे ध्यान से देखता है, फिर जो हो रहा है उसे अपने अंदर समाहित कर लेता है, ठीक है, पुनः प्रस्तुतिकरण, और जो उसने धारण किया है उसका जो है वह मतलब प्रकट कर देता है। मान लीजिए पहले उसने तो किसी चीज़ को समाज में होते हुए ध्यान से देखा, फिर उसी चीज़ को अपने अंदर धारण कर लिया, फिर उसी चीज़ को जो है प्रस्तुत कर दिया, ठीक है। और वह चीज़ जो उसने प्रस्तुत की है, अगर उसको उस जो भी चीज़ उसने प्रस्तुत की है उसके लिए उसको इनाम मिलता है तो वह जो है उस काम को करेगा, लेकिन अगर उसको दंड मिलता है तो वह उसको नहीं करेगा। यानी उस कार्य के लिए अगर उसे सकारात्मक पुनर्बलन मिलता है तो तो उस काम को करेगा, लेकिन नकारात्मक पुनर्बलन मिलता है तो वह उस काम को नहीं करेगा। तो अनुकरण की प्रक्रिया जो है चार चरणों पर डिपेंड है, ध्यान, धारण, पुनः प्रस्तुतिकरण और पुनर्बलन, ठीक है, याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। अगला लिखा हुआ है पॉइंट, बच्चे स्वनियंत्रण, स्वनिर्देशन और स्व पुनर्बलन से अधिगम में अपने आप को नियंत्रित करते हैं। ये बात ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है कि स्वनियंत्रण एवं स्वनिर्देशन और स्व पुनर्बलन के माध्यम से अधिगम में बच्चे नियंत्रित करते हैं, स्वयं को नियंत्रित करते हैं, ये किसने कहा है? तो ये कहा है अल्बर्ट बंडूरा ने।
तो इस प्रकार से जो है इनका सिद्धांत होता है। सामाजिक अधिगम सिद्धांत जो है अल्बर्ट बंडूरा ने उन्नीस सौ सतहत्तर में दिया था। इन्होंने जो है प्रयोग किया था जीवित जोकर और बार्बी डाल पर। और बालक जिसके माध्यम से, जिस चीज़ के माध्यम से सीखता है उसे इन्होंने कहा है प्रतिमान या मॉडल। ठीक है, अनुकरण में जो है चार चरण होते हैं, याद कर लीजिएगा, रट लीजिएगा इनको। ध्यान, धारण, पुनः प्रस्तुतिकरण और पुनर्बलन। और बच्चे जो है स्वनिर्देशन, स्वनियंत्रण और स्वपुनर्बलन के माध्यम से सीखते हैं। अब आता है महत्व। इस सिद्धांत का महत्व क्या है? देखिए, शिक्षक को छात्रों के सामने अच्छा व्यवहार करें, यानी जो शिक्षक है उसको चाहिए कि बच्चों के सामने, जो छात्र होते हैं उनके सामने अच्छा व्यवहार करें, क्योंकि बंडूरा बताते हैं कि बालक जो है वो हमें देखकर सीखता है, इसीलिए शिक्षक को छात्रों के सामने जो है अच्छा व्यवहार करना चाहिए। ये नहीं क्लास में गए गुटखा खा रहे हैं, बीड़ी पी रहे हैं, सिगरेट पी रहे हैं, तो ऐसा करेंगे तो बालक भी ऐसा सीखेंगे। तो जब भी क्लास में जाए शिक्षक तो उसको जो है अच्छा व्यवहार करना चाहिए। ठीक है, बुरे व्यवहार उपस्थित ना होने दें। जैसा मैंने आपको बताया है कि गाली गलौज नहीं देना चाहिए, सिगरेट, पान, बीड़ी और शराब नहीं पीनी चाहिए बच्चों के सामने, क्योंकि वह उस प्रकार की आदतें सीख लेंगे। बच्चों के सामने महान व्यक्तियों की सफलता का वर्णन करना चाहिए। जैसा कि बंडूरा बताते हैं कि बालक जो हैं अनुकरण करके सीखते हैं, समाज में हो रहे व्यवहार को सीखते हैं, इसीलिए जो है बच्चों के सामने अच्छे अच्छे महान व्यक्तित्व के बारे में उनको बताना चाहिए, जिससे कि वह उसी प्रकार बनना चाहें। ठीक है, तो इस प्रकार से जो है आज का हमारा ये सिद्धांत है सामाजिक अधिगम सिद्धांत, ये समाप्त होता है। और अब देखते हैं कुछ प्रश्न, देखते हैं आपने मेरी वीडियो से कितना सीखा। एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है, ये जो वीडियो है आपका, इससे बहुत ही बार प्रश्न बने हैं। तो शुरू करते हैं, तैयार हो जाइए प्रश्न करने के लिए। प्रश्न है, अल्बर्ट बंडूरा कहाँ के निवासी थे? जर्मनी, रूस, कनाडा, फ्रांस। तो अल्बर्ट बंडूरा जो निवासी थे ये कहाँ के निवासी थे? ये थे कनाडा के, मैंने आपको बताया था। जन्म इनका 1925 में हुआ था, 1925। अनुकरण की प्रक्रिया के चरण हैं दो, चार, तीन, पाँच। अनुकरण की प्रक्रिया के चरण हैं ये हैं चार: ध्यान, धारण, पुनः प्रस्तुतिकरण और पुनर्बलन। बंडूरा ने किस पर प्रयोग किया? बिल्ली, जीवित जोकर, चूहा, कुत्ता। और देखिए जितने भी प्रश्न आप सही करते हैं कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। तो बंडूरा ने जो है जीवित जोकर पर प्रयोग किया था, जीवित जोकर या बार्बी डॉल। बंडूरा ने अपना सिद्धांत कब दिया? 1980, 1972, 1977, 1976।
तो बंडूरा ने जो अपना सिद्धांत दिया था ये दिया था 1977 में, यानी 1977 में। और हमारा लास्ट प्रश्न है इस वीडियो का, जिस चीज़ के माध्यम से बालक सीखता है वह चीज़ कहलाती है चीज़, मॉडल, आदमी या कोई नहीं। ये चीज़ बहुत ही महत्वपूर्ण एग्जाम में ये पूछा गया है कि अल्बर्ट बंडूरा के सिद्धांत में बालक जिसके माध्यम से सीखता है तो उसका नाम अल्बर्ट ने क्या दिया था? तो ये दिए थे मॉडल, यानी बालक जिसके माध्यम से सीखता है अल्बर्ट बंडूरा ने उसे क्या कहा है? मॉडल या प्रतिमान। तो आशा है आपको जो है वीडियो अच्छा लगा होगा, शायद आपको समझ में ही आया होगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने पांच प्रश्नों में कितना सीखा। Thank you friends, आपका मेरे चैनल पर आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you.